Hello friends, Radhe Radhe, welcome back to my channel. मैं मनीषा स्वागत करती हूँ अपने नए ब्लॉग में आप सभी का। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रही हूँ ऐसा जादुई मिक्सचर जिसकी मदद से हम लोग कीड़े मकोड़े, छिपकली, कॉकरोच इत्यादि से छुटकारा ईज़िली पा सकते हैं। इस मिक्सचर को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कप एप्पल साइडर विनीगर लिया है। आप लोग चाहें तो वाइट विनीगर भी ले सकते हैं। ये देखिए, मैंने एक कप में एप्पल साइडर विनीगर मेजर कर लिया है और इसको मैंने एक पैन में डाल दिया है। अब मैंने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट के रूप में लिया है दिव्य का गोमूत्र। ये मैंने पतंजलि स्टोर से लिया है। इस्कॉन के टेंपल के शॉप में भी आप लोगों को ये गोमूत्र मिल सकता है। मतलब आप कहीं से भी गोमूत्र अरेंज कर लीजिए और गोमूत्र लेके एक कप गोमूत्र भी इसमें डाल दीजिए। गोमूत्र की बहुत अच्छी और बड़ी तेज़ स्मेल होती है और मैं तो इसलिए भी यूज़ कर लेती हूँ, जैसे मुझे कुछ भगवान का भोग वगैरह बनाना है, उससे पहले अगर मैंने प्याज लहसुन बनाया है तो उसको पवित्र करने के लिए भी मैं यूज़ कर लेती हूँ। मेरा जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है वो है डिटॉल। डिटॉल मेरे पास आधा कप था तो मैंने आधा कप ही अपने पैन में डाला है, लेकिन इसमें पूरा एक कप हम लोगों को लेना है। आप लोग एक कप ही लीजिएगा और अपने इस मिक्सचर में जोड़ लीजिएगा, डाल लीजिएगा। डिटॉल और विनीगर की स्मेल इतनी तेज़ होती है, उससे सारी छिपकलियाँ, कॉकरोच, कीड़े मकोड़े सब भाग जाते हैं। तो विनीगर मैं पहले ही ऐड कर चुकी थी, अब मैंने ऐड किया है इसमें डिटॉल। अब जो मेरा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जा रहा है वो है liquid डिटर्जेंट। मैंने एरियल लिया है क्योंकि मेरे पास इस वक्त एरियल ही था। इसको हम लोग गर्म पानी में थोड़ा सा घोल लेंगे, मतलब आधा चम्मच बड़ा चम्मच घोल लेंगे और फिर इसमें डाल देंगे। देखिए मेरा ढंग से नहीं घुला है क्योंकि मैंने पानी गर्म नहीं किया था। हल्के गर्म पानी में डालेंगे तो पूरी तरह साबुन मेरा घुल जाता। और इसमें आप लोग liquid डिटर्जेंट या कोई भी साबुन आप लोग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पूरी तरह घोल लीजिए उसको। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जा रहा है वो है लाइजॉल। लाइजॉल एक्चुअली में बहुत ही अच्छा केमिकल है जो कि पोंछे वगैरह में हम लोग डालते हैं, इससे बैक्टीरिया पूरे ख़त्म हो जाते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव है, लेकिन ये लेना बहुत ही कम मात्रा में है। मतलब मैंने वन फोर्थ टी स्पून लिया है, छोटी चम्मच, वो भी वन फोर्थ कैप की मदद से लिया है मैंने। बहुत ही कम क्वांटिटी लेनी है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग केमिकल है और हम लोग इसको गैस पे या अपने प्लेटफॉर्म पे या डाइनिंग टेबल पे यूज़ करेंगे, इसलिए हम लोग को इसको बहुत ही कम क्वांटिटी में लेना है। अब मैंने पूरे मिक्सचर को एक गिलास पानी से डाइल्यूट कर लिया और पूरा मिक्सचर मेरा जो तैयार हुआ है डाइल्यूटेड मिक्सचर, उसको मैंने कॉलिंस की खाली बॉटल में भर लिया। ये स्प्रे बॉटल है, ये खाली बॉटल एक कॉलिंस की पड़ी हुई थी, इसी में मैंने भर लिया। इसको यूज़ करते वक्त बहुत ही सरल विधि से हम लोग कर सकते हैं। जहाँ पे हमको चींटी दिखाई दे, जैसे डाइनिंग टेबल पे मुझे दिखाई दे रही है, वहाँ मैंने पूरा स्प्रे कर लिया। अब स्पॉन्ज से मैं इसको स्प्रेड कर रही हूँ पूरी डाइनिंग टेबल पे और 10-15 मिनट के लिए मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी। उसके बाद साफ़ पानी लेके स्पॉन्ज को उसमें भिगो के उसको फिर से रब कर दूँगी। साफ़ पानी से वॉश करना बहुत ज़रूरी है, एक बार और वाइप करना, क्योंकि इसमें लाइजॉल और साबुन दोनों हैं। अब ये देखिए मैंने फिर से स्प्रे किया है और स्प्रे करके मैंने उसको पोंछ दिया है। पहुँचने के बाद मैं इसको 10-15 मिनट के लिए छोड़ने के बाद मैं इसको साफ़ पानी से फिर से वाइप कर दूंगी। इस तरह से मुझे चींटियों से छुटकारा मिल जाएगा। अब मैं आपके सामने एक नेक्स्ट टिप लेके आई हूँ जो है बहुत ही कमाल की। दोस्तों, हमारे पास ज़्यादातर सीलिंग मशीन घर में नहीं होती है, हर मशीन रखना संभव भी नहीं है। प्रॉब्लम ये आती है कि जैसे ही हम नमकीन के पैकेट्स वगैरह या दालों के पैकेट खोलते हैं उसमें से आधा बच जाता है, तो उनको कैसे हम प्रॉपर seal करें कि इसमें बिल्कुल भी हवा ना जाए। हवा जाने की वजह से क्या होता है कि नमकीन ख़राब हो जाती हैं धीरे धीरे टाइम के संग पड़ी रहती हैं। तो तो इनकी सीलिंग को प्रॉपर कैसे करना है जैसे हवा बिल्कुल भी ना जाए, ये मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। तो ये वीडियो अंत तक देखें, बहुत ख़ास होने वाला है ये। इसमें मैंने पैकेट के ऊपर क्लिप्स लगा दी हैं। ज़्यादातर घरों में यही करते हैं हम लोग कि जब कोई थोड़ा सा नमकीन बच गया, दालें बच गई, कुछ भी चीज़ हमको रखनी है बची हुई, तो हम लोग क्लिप्स लगा लेते हैं। लेकिन क्या क्लिप्स उसकी हमको प्रॉपर seal कर दे पाती हैं? मतलब इसमें हवा जाने की पूरी संभावना रहती है और धीरे धीरे नमकीन ख़राब हो जाती है, या कभी क्लिप खुल गई तो सारी नमकीन बाहर, यानी कि वेस्टेज। प्रॉपर seal देने के लिए मेरे पास एक नया तरीका है। मैंने यहाँ पे पेपर टॉवल ले लिया है, आप अखबार भी ले सकते हैं, नैपकिन भी ले सकते हैं। और इस तरह से जिस पैकेट को आपको seal करना है इस पोजीशन में रख लीजिए। गरम press को इसके ऊपर चलाइए, पैकेट हो जाएगा आपका seal. देखिए अब मैंने दूसरा पैकेट ले लिया है। दूसरा पैकेट के ऊपर फिर से पेपर टॉवल रखा, उसको फोल्ड कर लिया। गरम press है मेरी, मैं उसके ऊपर चला रही हूँ। बस ये ध्यान रख रही हूँ कि पैकेट तक press ना आए, नीचे तक ना आए, सिर्फ टॉवल तक ही रहे, पेपर टॉवल तक, क्योंकि press गर्म होती है, ये पैकेट को ख़राब कर सकती है गरम press. हम लोग इसके ऊपर चला रहे हैं, हम देखेंगे हमारा पैकेट seal हो गया है। अब हम थर्ड पैकेट ले रहे हैं, इसकी भी मैंने क्लिप हटा दी है डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। अगेन मैंने फिर से पेपर टॉवल पे इसको रखा है, इसकी नैपकिन फोल्ड की, पेपर नैपकिन या पेपर टॉवल। गरम press होनी चाहिए, बिल्कुल गरम, अच्छी तरह से गरम हो गई हो, इस पर फिर से चलाया। ये ध्यान रखेंगे कि press हमारी पैकेट तक ना आए, सिर्फ टॉवल तक रहे। दो तीन बार इसको गरम गरम press को चला देंगे और उसके बाद देखेंगे हमारा ये पैकेट भी पूरी तरह seal हो गया होगा। देखिए मैंने तीनों पैकेट को उल्टा करके मैं दिखा रही हूँ, पूरी तरह seal हो गए हैं, नमकीन बाहर नहीं आ रही है, मॉइस्चर से ये सुरक्षित हो गए हैं। अब हमारी नमकीन सेफ है। अब मैंने एक अलग तरह का पैकेट लिया है, ये चौथा पैकेट है मेरा। इसमें मैंने कुछ चिप्स फ्राई कर लिए थे और यहाँ मैं मठरी डाल रही हूँ, इसको भी मैं seal करके दिखा रही हूँ। जैसे हमारे कुछ स्नैक्स होते हैं, कभी जर्नी में जाना है, ट्रेन में जाना है, बच्चों के संग है, तो इसको seal करके कैसे ले जाएं कि सुरक्षित रहे, ना फैले और ना ही इसमें एयर जाए। इसको भी मैंने पेपर टॉवल लेके इस तरह से आधा कर लिया, उसको ऐसे रखा। ये देखिए पोजीशन इसकी, आधा आधा दोनों तरफ रख के गरम press इस पर चला दी और ये हो जाएगी पूरी तरीके से seal. बस ये ध्यान रखना है गरम press होनी चाहिए और नीचे तक मेरा पॉलीथीन तक press नहीं आ रही है।
आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो, ये इन्फॉर्मेटिव लगा हो, यूज़फुल लगा हो। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। आगे आने वाली वीडियो से जुड़े रहिए। Thank you.